हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। आज हम सभी जिस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं वो है poisonous and non poisonous snakes of India. India में snakes की बहुत सारी स्पीसीज़ पाई जाती हैं। इनमें बहुत सारे snakes poisonous होते हैं, जहरीले सांप, और बहुत सारे non poisonous snakes होते हैं। तो इन सभी के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का topic, poisonous and non poisonous snakes of India. Most of the Indian snakes are non poisonous और हार्मलेस एनिमल्स। तो बेसिकली India में जितनी स्पीसीज़ है, बहुत सारे snakes है जो non poisonous है, जो हार्मफुल नहीं होते, ये हार्मलेस है। Nearly 300 Indian snake species of which more than 60 are venomous or poisonous and about 40 snakes are mildly venomous and rest are non-venomous. Suppose 300 Indian snake species है, India में इतने snake स्पीसीज है जिसमें से 60 वेनमस हैं, यानी कि जो बहुत ही हार्मफुल एनिमल है, and 40 snakes are mildly venomous, यानी कि इनमें पॉइजन तो है but not that much dangerous to that of poisonous snakes, and rest are तो नॉन वेनमस, non poisonous है वो तो बिल्कुल ही हार्मलेस है। तो इस तरह से एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो बेसिकली ज़्यादातर non poisonous ही होते हैं। देखिए जो poisonous snakes है, they have a poison apparatus. अब जो पॉइजन वाले स्नेक होंगे ऑब्वियसली उनमें पॉइजन प्रेजेंट होगा, पॉइजन ग्लैंड होगा, तो इनमें पॉइजन अपैरेटस प्रेजेंट होता है जिसमें दो बड़े बड़े तीथ होते हैं जिसे फैंग्स कहते हैं। तो जब वो बाइट करते हैं तो वो दो बड़े बड़े तीथ का निशान हो जाता है। When they bite they may be two large circular punctures made by fangs on the skin of the victim as snake bite mark. अगर आपको कोई जहरीला सांप काट लेता है तो वो जो बाइट वाला जो मार्क है उसमें दो बड़े बड़े निशान दिखेंगे, दो बड़े बड़े पंक्चर के निशान दिखेंगे। इससे हम समझ सकते हैं कि ये स्नेक पॉइजनस हो सकता है। अ, India में सबसे कॉमन जो है स्नेक वो है cobra, naja naja, सबसे कॉमनली फाउंड poisonous स्नेक। और अदर भी है जैसे वाइपर, kraits, सी स्नेक, ये सारे poisonous snakes के कैटेगरी में आते हैं। Non poisonous snakes जो हार्मलेस है, they did not have poison apparatus and fangs. इनमें कोई भी पॉइजन ग्लैंड्स नहीं है, कोई फैंग्स, दो बड़े बड़े टीथ फॉर इंजेक्टिंग venom, ये सारी कुछ भी चीज़ें नहीं क्योंकि इनमें पॉइजन नहीं होता है। So when they bite they leave many small pricks only. जब ये बाइट करते हैं तो इनमें तो वैसा बाइट मार्क नहीं दिखेगा, जैसे दो बड़े पंक्चर्स नहीं दिखेंगे, बट छोटे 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 इनके जितने भी टीथ प्रेजेंट होते हैं उसका निशान रहता है, वैसा मार्क देखने को मिल जाता है। एग्जाम्पल python, अजगर, they are non poisonous snake, इनमें जहर नहीं है।
तो अब देखते हैं कि आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं कि कौन सा स्नेक poisonous है और कौन सा non poisonous. It is easy to differentiate the non-poisonous snakes from poisonous on the basis of the shape of their tails and the size and arrangement of scales and shields on their body. बहुत सारे ऐसा फीचर्स है, ऐसे कैरेक्टर्स जैसे टेल देख करके उनके हेड में कैसे स्केल्स प्रेजेंट है, बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें देख करके हम समझ सकते हैं कि ये poisonous स्नेक है या नहीं। तो चलिए इन सभी पॉइंट्स को देखते हैं। सबसे पहले टाइप ऑफ टेल। सबसे पहले हम देखेंगे कि स्नेक का जो टेल है वो कैसा है। अगर टेल लैटरली कॉम्प्रेस्ड है, अगर टेल जो है वो बहुत पतला सा चपटा सा है, तब हम समझ सकते हैं कि ये मरीन या सी स्नेक है, समुद्र में रहने वाला स्नेक, एंड ये बहुत ही ज़्यादा poisonous होते हैं, बहुत ही जहरीले हैं। एग्जाम्पल है इसका हाइड्रोफिस। हाइड्रोफिस एक मरीन स्नेक है जो कि बहुत ही ज़्यादा जहरीला है। नेक्स्ट, टेल सिलेंड्रिकल। अगर जो टेल है वो थोड़ा राउंडेड शेप में है, जैसा कॉमनली देखने को मिलता है, then it is land snake, terrestrial है, वो ज़मीन पर रहेगा एंड ये poisonous भी हो सकता है और non poisonous भी। देन एग्जामिन फर्दर। अब टेल वाला क्राइटेरिया कंप्लीट हुआ, अब हम आगे फिर से चेक करेंगे। इस डायग्राम से देखिए हम समझ सकते हैं कि poisonous और non poisonous snakes को किस तरह से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो क्राइटेरिया होता है वो टेल। अगर टेल फ्लैट है, बिल्कुल ही चपटा सा है, then it is sea snake, ये poisonous होता है। और अगर सिलेंड्रिकल टेल है, राउंडेड शेप में है, तो ये लैंड snakes होगा और ये poisonous भी हो सकता है और non poisonous. तो हम फिर इसका नेक्स्ट कैरेक्टर को एग्जामिन करेंगे कि ये कैसा है। टेल चेक करने के बाद हम देखेंगे इसमें बेली स्केल्स कैसे है। जो वेंट्रल साइड है बॉडी का, बेली साइड, तो उसके पेट की तरफ का जो स्केल है वो कैसा है। अगर जो बेली स्केल्स है they are small and continuous with dorsal scale, then it is non poisonous. यानी कि इसके पीठ की साइड पे, डोर्सल साइड पे और वेंट्रल दोनों ही तरफ ऐसे छोटे छोटे स्केल्स है, कंटिन्यूस है, तो हम समझ सकते हैं कि चलो ये तो जहरीला नहीं है। If the belly scale is not fully broad and do not cover the belly completely, then it is non poisonous. यानी कि बड़े-बड़े जो स्केल है वो इतने बड़े नहीं होंगे कि वो पूरे बेली को कवर करे, छोटे-छोटे स्केल्स भी साइड में प्रेजेंट होंगे। तो इस तरह का कुछ होता है non poisonous में। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है python. python में, अजगर में ऐसा देखने को मिलता है। The belly scales are broad and completely cover the belly. Belly scales बहुत ही बड़े-बड़े हैं और पूरे, अ, बेली को कवर कर लेंगे, तो ये poisonous भी हो सकता है और non poisonous. देन फिर हम इसे एग्जामिन करेंगे। अब नेक्स्ट इसका जो कैरेक्टर है उसे देखा जाएगा। अगर बेली के स्केल्स डॉर्सल और वेंट्रल साइड में दोनों में ही कंटिन्यूस है, इस तरह से छोटे-छोटे बेली स्केल्स होंगे, तो ये बिल्कुल जहरीला नहीं है, हाँ non poisonous है। अगर बेली के स्केल्स बड़े-बड़े shields तो होंगे बट ये पूरे बेली को कवर नहीं करे, साइड साइड में देखिए छोटे-छोटे भी shields इस तरह से प्रेजेंट होंगे, स्केल्स होंगे, तो ये non poisonous स्नेक है, जैसे कि python.
नेक्स्ट, अगर ये जो बेली स्केल है ये बहुत ही बड़े-बड़े इस तरह से शील्ड होंगे और ये पूरे बेली को अगर कवर कर रहा है then it may be poisonous और मे बी non poisonous. तो हम फिर इसका नेक्स्ट क्राइटेरिया पे जाएंगे और फिर से एग्जामिन करेंगे। Type of head scales, shields, loreal pit and subcaudals. बहुत सारे फीचर्स हैं जिन्हें हम देख के पता कर सकते हैं कि ये कैसा स्नेक है। देखिए हेड में जो शील्ड प्रेजेंट है, एक होते हैं छोटे-छोटे स्केल्स और जो बड़े-बड़े साइज के कवरिंग होते हैं दैट इज कॉल्ड shields. तो अगर शील्ड एब्सेंट होंगे एंड पूरे हेड में छोटे-छोटे स्केल्स प्रेजेंट होंगे तब स्नेक जो है वो poisonous होगा। If head scales are small, head is triangular and loreal pit is absent. Uh, जो poisonous snakes होते हैं उनमें हमेशा स्केल्स जो होगा वो, अ, हेड में छोटा-छोटा होगा और ज़्यादातर जो इतने भी poisonous snake होते हैं उनमें ट्रायंगुलर शेप का हेड होता है। Head is triangular shape and loreal pit is absent. Loreal pit present भी हो सकता है, एब्सेंट भी। अगर लॉरियल पिट एब्सेंट है, ये बेसिकली आईज और नॉस्ट्रिल्स के बीच में एक प्रेजेंट होता है और it helps to detect temperature of the surrounding. आसपास का क्या टेम्परेचर है, एनवायरनमेंट को पहचानने में, अगर कोई प्रे है, सपोज कोई रैट है, तो उसकी बॉडी के हीट से वो उसको डिटेक्ट कर लेता है। तो ये लॉरियल पिट का कुछ इस तरह का फंक्शन होता है। तो ये लॉरियल पिट बेसिकली एक थर्मल डिटेक्टर है, डिटेक्ट करता है आसपास के टेम्परेचर को। और ये लॉरियल पिट अगर एब्सेंट है तो पिटलेस है, स्नेक को हम पिटलेस कह सकते हैं। तो ये जितने भी पिटलेस vipers है ये सारे poisonous होते हैं। अब इनमें देखिए दो क्राइटेरिया हम देख सकते हैं कि सब कॉडल्स यानी कि टेल रीजन में जो उनका स्केल है अगर वो डिवाइडेड है, दो ग्रुप में बटा हुआ दिख रहा है, तब रसेल्स वाइपर का एग्जाम्पल हो गया। और अगर सब कॉडल एक ही है तो एकेइस कैरिनाटा। सो ये है सारे poisonous snakes. नेक्स्ट, अगर हेड स्केल्स स्मॉल है और लॉरियल पिट भी प्रेजेंट है between nostril and eye, then it is poisonous. तो ऑब्वियसली लॉरियल पिट एब्सेंट है तो pitless viper, and if the loreal pit is present then it is called pit viper. Example is Ancistrodon. Next, head is covered with large shields and no loreal pit is found. अगर हेड में बड़े-बड़े shields है, छोटे-छोटे स्केल्स ना होकर के बड़े-बड़े shields है और उनमें लॉरियल पिट भी नहीं है, तो वो poisonous भी हो सकते हैं और non poisonous. फिर हमें एग्जामिन करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्राइटेरिया देखिए क्या है। देखिए हेड में स्केल्स किस तरह से हैं। अगर पूरे हेड में छोटे-छोटे स्केल्स प्रेजेंट होंगे और पिट नहीं होगा, लॉरियल पिट अगर एब्सेंट होगा then it is called pitless viper, ये भी poisonous होता है। अगर आईज और नॉस्ट्रिल के बीच में पिट प्रेजेंट है, लॉरियल पिट, और पूरे, अ, हेड में छोटे-छोटे स्केल्स प्रेजेंट है, then it is pit viper, ये भी poisonous है। अगर हेड में स्केल्स ना होकर के बड़े-बड़े shields प्रेजेंट है, ठीक है, जिसका साइज बड़ा होता है, ये बड़े-बड़े shields प्रेजेंट है, कोई लॉरियल पिट नहीं है, then it may be poisonous और non poisonous. तो फिर हम इसके नेक्स्ट क्राइटेरिया में जाएंगे और फिर इसे एग्जामिन करेंगे।
Arrangement of shield and scales of the body, उनकी बॉडी में किस तरह से स्केल्स का अरेंजमेंट है ये देखना पड़ेगा। सबसे पहले vertebrals, vertebrals क्या है, डॉर्सल साइड का जो सबसे मिडिल वाला रो होता है, ठीक है, पीठ में जो सबसे ऊपर वाला पहला, अ, मिडिल में रो है उसको बोलते हैं vertebrals, ठीक है, ये बिल्कुल रीढ़ की हड्डी के पास होगा। तो vertebrals अगर बड़े-बड़े हैं, वो जो स्केल है बड़े-बड़े हैं, हेक्सागोनल शेप में है, और जो फोर्थ इंफ्रालेबियल स्केल है, इनके जो निचले जबड़े का स्केल उसे हम देखेंगे, अगर वो लार्ज है तब वो poisonous, और इसका एग्जाम्पल है क्रेट, ये भी बहुत कॉमन है। नेक्स्ट, vertebrals अगर बड़े नहीं हैं और जो थर्ड सुप्रालेबियल शील्ड है टचेज आई एंड नॉस्ट्रिल, यानी कि इनका जो ऊपरी जबड़ा है उसमें जो थर्ड सुप्रालेबियल शील्ड है वो आंख को और नाक दोनों को ही टच कर जा रहा है, then it is called poisonous snake. Neck with hood and spectacle mark, ज़्यादातर cobra जो है वो अपना फन फैलाते हैं, है ना, उनका जो नेक का एरिया होता है वो बिल्कुल ऐसे स्प्रेड हो जाता है, हुड जिसको बोलते हैं, और उसमें स्पेक्टिकल मार्क प्रेजेंट होता है। तो ये मार्क अगर प्रेजेंट है then it is cobra. और अगर हुड एब्सेंट है और पूरे बेली में उसके कॉरल स्पॉट्स प्रेजेंट है तो ये कॉरल snakes है, example is Calliophis. Presence of large shields only and all other characters such as hood, large vertebrals are absent, then it is non-poisonous. सिर्फ और सिर्फ बड़े-बड़े shields प्रेजेंट है और कोई कैरेक्टर नहीं है, ना हुड है ना वर्टिब्रल सेल बड़े-बड़े, कुछ नहीं है, then it is a non poisonous snake. देखिए vertebrals को पहले देखा जाता है कि vertebrals जो बैक साइड का मिडल, मिडल में जो प्रेजेंट होता है वर्टिब्रल स्केल्स, ये अगर हेक्सागोनल शेप में है और बड़े-बड़े साइज में है और उसके जो निचला जबड़ा है उसमें जो फोर्थ नंबर का देखिए स्केल है, ये इंफ्रालेबियल स्केल, ये अगर बड़ा है तब ये क्रेट है और ये poisonous होता है। अगर स्नेक का जो थर्ड सुप्रालेबियल शील्ड है, अपर जॉ में ये जो देखिए one two three third number पे जो इसे सुप्रालेबियल शील्ड बोलते हैं, अगर ये इतना बड़ा है कि ये आईज को भी टच कर रहा हो और नॉस्ट्रिल, देखिए दोनों को टच कर रहा है, then it is cobra और ये भी बहुत ही ज़्यादा poisonous होता है। आइडेंटिफिकेशन के लिए ये टेबल हम ड्रॉ कर सकते हैं जिससे पता चल जाएगा कि किस तरह से ये आइडेंटिफिकेशन का प्रोसेस होता है। तो यहीं पे हमारा सारा आइडेंटिफिकेशन का क्राइटेरिया ख़त्म हुआ। तो इन सभी चीज़ों से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये स्नेक poisonous है और non poisonous. Any person having knowledge of identification of snakes shall be able to identify the obviously dead snake, क्योंकि इतना आइडेंटिफिकेशन एक जीते जागते स्नेक का कर पाना मुश्किल है, तो डेड स्नेक का ऑब्वियसली हम ये सारी चीज़ों से एग्जामिन कर सकते हैं कि वो कौन सा स्नेक हो सकता है। तो यही था हमारा आज का topic, poisonous and non poisonous snake of India.
जिसमें हमने देखा कि किस तरह से हम poisonous और non poisonous snakes को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर्स हैं जिन्हें देख करके हम किसी भी डेड स्नेक को पता कर सकते हैं कि ये poisonous है या non poisonous. पहले टेल देखेंगे, देन बेली के स्केल्स किस तरह से है, हेड के स्केल्स, लॉरियल पिट प्रेजेंट है या नहीं, सब कॉडल्स कैसे हैं, इन सभी चीज़ों को देखने से हम पता कर सकते हैं। एंड लास्टली स्केल्स जो है बॉडी में वो किस तरह से अरेंज्ड है। तो ये सभी क्राइटेरिया को देख करके हम बिल्कुल ही ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इस टॉपिक को यहाँ पर ख़त्म करते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, हेल्प हुई हो, तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। लाइक्स करना ना भूलें एंड सब्सक्राइब भी बिल्कुल करिए एंड कमेंट्स में ज़रूर बताएं। Thank you so much.